आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हमें क्वेश्चन में गिवन है एक फंक्शन है, ठीक है, वो किस तरह से डिफाइन है, R to R में, इसका मतलब डोमेन भी आर है और कोडोमेन भी आर है, ठीक है। इस तरह से डिफाइन है कि जो फंक्शन है वो क्या है, mod x into x minus sine x. तो अपने को बताना है कि फंक्शन वन वन होगा, ऑन टू होगा या किस तरह का होगा, ठीक है। सो फंक्शन डिफाइन है अपना यहाँ पे, ठीक है, आर से आर में इस तरह से कि जो फंक्शन f(x है वो क्या है, mod of x into x minus sine x, ठीक है। सो इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे, आ, सबसे पहले अपने को ऑन टू या प्रूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऑन टू के लिए इसको, इसका जो कोडोमेन है, ठीक है, इसको रेंज के इक्वल पुट करना, रेंज के इक्वल अगर आ गया इसका तो इसका मतलब बोल सकते हैं कि फंक्शन ये ऑन टू होगा, ठीक है। तो इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे सॉल्विंग बाई ग्राफिकल मेथड, ठीक है। तो इसका मतलब इसका ग्राफ बनाएंगे और देखेंगे कि ये किस नेचर का है, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे देखो कि f(x क्या है, जब f(x को दो तरह से ब्रेक करेंगे, यहाँ पे जब x ग्रेटर देन जीरो होगा और जब x लेस देन जीरो होगा। जब x ग्रेटर देन जीरो होगा तो ये फंक्शन क्या होगा, पॉजिटिव के साथ खुलेगा x माइनस साइन x, ठीक है। और जब x लेस देन जीरो होगा तो ये कैसे खुलेगा, minus x into x minus sine x, ठीक है। और x इक्वल टू जीरो पे तो ये जीरो ही आने वाला है, ठीक है। तो जीरो से तो जीरो कॉमा जीरो से पास होगा ये। ग्राफ बनाने के लिए इसके यहाँ पे मैक्सिमा मिनिमा देखना होता है, ठीक है, इंक्रीजिंग है कहाँ डिक्रीजिंग है, या फिर फंक्शन इवन है या ऑड है, इस तरह की प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, ग्राफिकल मेथड से। तो देखेंगे सबसे पहले फंक्शन, ठीक है, ऑड है और इवन है, ठीक है। इससे पता चल जाएगा कि ये जीरो के अबाउट सिमेट्रिक है या एक्स बाई एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक है, ठीक है। सो सबसे पहले यहाँ पे एक्स की जगह माइनस एक्स रखेंगे, ठीक है। तो एफ ऑफ माइनस एक्स जब रखेंगे तो ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, mod of minus x into minus x minus sine of minus x, ठीक है। तो यहाँ पे मॉड ऑफ साइन एक्स, ये तो मॉड एक्स आ गया, ठीक है, और माइनस अगर बाहर ले लेंगे तो आएगा एक्स, ठीक है, यहाँ से माइनस साइन एक्स, तो इसका मतलब ये क्या आ गया, ये आ गया minus of f of x के इक्वल, तो एफ ऑफ माइनस एक्स आ गया माइनस एफ एक्स के इक्वल। तो यहाँ से क्या बोल सकते हैं, फंक्शन इज ऑड फंक्शन, ठीक है। तो इसका मतलब ये ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक होगा, अबाउट ओरिजिन, ठीक है, ये क्या होगा, सिमेट्रिक होगा।
अब नेक्स्ट टर्म, ठीक है, अब f(x अपने को इस तरह का गिवन है, तो इसमें अगर एफ डैश एक्स देखें यहाँ पे, ठीक है, अब सबसे पहले किसके लिए देखते हैं, एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए, ठीक है। तो दो तरह से ब्रेक किया हुआ है, एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए फंक्शन क्या है, x into one minus one x, तो d by d x of x into x minus sine x, ठीक है। तो इसका डेरिवेटिव अगर करें तो यहाँ से मेरे पास क्या आएगा, आ, एक्स को कांस्टेंट रख लिया, एक्स माइनस साइन एक्स का one minus cos x plus x minus sine x, ठीक है। तो इसको अगर देखें तो ये क्या आ रहा है मेरा, जब एक्स जब पॉजिटिव होगा तो उस केस में एफ डैश एक्स क्या है, ये तो ये पॉजिटिव है, ठीक है, तो ये ऑलवेज पॉजिटिव ही होने वाला है क्योंकि कॉस एक्स की वैल्यू वन से हमेशा माइनस ही होगी, तो ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव है, ठीक है। और, अ, एक्स जब पॉजिटिव है तो एक्स की वैल्यू ऑलवेज हमेशा क्या होती है, साइन एक्स से तो बड़ी होती है, तो यहाँ से ये भी पॉजिटिव होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो एफ डैश एक्स होगा वो क्या है, पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। सो इसका मतलब है function is increasing, increasing for x greater than zero, ठीक है। अब यहाँ पे जब एक्स लेस देन जीरो के केस में देखते हैं, f(x क्या है अपना, माइनस, माइनस लगा हुआ है आगे, ठीक है, minus x of x minus sine x, ठीक है। सो इसका डेरिवेटिव तो सेम ही हो जाएगा, तो एफ डैश एक्स अपना क्या हो जाएगा, सिर्फ माइनस बाहर आएगा, डेरिवेटिव तो उसके ऊपर की तरह सेम ही हो जाएगा, ये हो जाएगा x into one minus cos x plus x minus sine x, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास क्या आ गया, जब एक्स नेगेटिव हुआ तो ये क्या होगा यहाँ से, सो यहाँ से ये भी पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो एफ डैश एक्स होगा वो क्या होगा, नेगेटिव होगा, इसका मतलब डिक्रीजिंग होगा। और यहाँ पे जब अबाउट सिमेट्रिक है तो इसका अगर कर्व देखें तो इसका कर्व किस तरह से बनेगा, यहाँ पे ये अगर एक्स वाई एक्सिस देखें, ठीक है, इसमें जीरो पे तो जीरो से पास हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। जब एक्स ग्रेटर देन जीरो है तो ठीक है, तो ये इंक्रीजिंग है, ठीक है, इस तरह से इंक्रीजिंग है, ठीक है। और जब एक्स लेस देन जीरो तो ये डिक्रीजिंग है, ठीक है। सो कर्व इसका कुछ इस तरह से बन रहा है, ये इंक्रीजिंग स्लोप बढ़ती जा रही है, यहाँ पे स्लोप डिक्रीजिंग होती जा रही है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या हुआ, और ये जीरो के अबाउट क्या है, ओरिजिन के अबाउट सिमेट्रिक है, तो ठीक है। तो ऐसा इस, यहाँ से भी देख सकते हैं कि जब एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए इंक्रीजिंग है, ठीक है, एफ जो स्लोप है ये इंक्रीजिंग अगर बन रहा है, ठीक है, इसके स्लोप पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या हुआ, जीरो के अबाउट जीरो से इधर भी ये इसी नेचर का होगा, ठीक है, सिमेट्रिक है क्योंकि ऑड फंक्शन है इसलिए, ठीक है, जीरो पे जीरो वैल्यू दे रहा है। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि इसकी जो रेंज जो होगी वो कहाँ से कहाँ तक होगी, रेंज होगी इसकी माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक, ठीक है। और उसका जो किससे किसमें डिफाइन है, अगर यहाँ पे ये तो इसका मतलब क्या हुआ, रेंज ये किसके इक्वल हो गई, कोड कोडोमेन के इक्वल हो गई, ठीक है, क्योंकि कोडोमेन क्या है इसका आर है, तो इसका मतलब फंक्शन क्या है, ऑन टू फंक्शन है। अब सेकंड केस ये, अब इसका वन वन फंक्शन के लिए क्या, इसमें एक एक्स एक्सिस के अबाउट एक पैरेलल लाइन अगर ड्रॉ करें, ठीक है, तो सिर्फ फंक्शन को कितनी बार कट कर रही है, सिर्फ एक ही बार कट कर रही है, किसी भी रीजन में देख लो, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ है, function is one one function, यानी एक्स की पर्टिकुलर एक वैल्यू के लिए वाई की भी सिर्फ एक ही वैल्यू देगा। तो फंक्शन क्या हो गया, वन वन और ऑन टू हो गया, इनवर्स फंक्शन हो गया एक तरह से। तो फंक्शन यहाँ से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, function is both one one and onto, option number C correct हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।